जोर दार नारा लगा के ताडियें बजाके काफ़ान साम दास्वागित करना है भारत माता की भारत ये जन्ता पार्टी भारत ये जन्ता पार्टी बहुत बहुत तन्वाद सारे ही वीरंदा मैं बेंती करूँगा मेरे वड़े भी तरसेम सिंग रोडी नो कि ओ सिर्फ एक मेंड दे बेची आवदा स्वागित कारन गया हो सजनांदा ज्यादा समय ना लेंदे होए एक मेंड दे बेची अपनी हाज़ी लगवाण गे तरसेम रोडी जी सबतों पहला ता सारे नो वह गुरुजी का खाल सा वह गुरुजी की फते आज दी एस महार रहली मेंच पहुंचे साड़े लाके दे जुवानेता अधे देवी दित्या अधित्या देवी लाल जी जिगदीश चोपड़ा जी मिन्नों जी बेदफूरलां जी बीजे पीदी सरसाधी प्रता अनिता सचाहाग जी बेद भूलां जी ओना दे नारा आए बीजे भीपाल ती दे पतातका रिगांदा असी रोडी पिंड़ा उनते अपने बलो जी आ कहने हां ते असी बड़े पागां वाले हां के पूरे हलके दे विच्छों इनाने साठा पिंड रोडी चुने है तो एथे रहली रखी है एस वास्ते असी पूरी टीम दा आप दे नगर ओड़ी बले हो तानवाद कर देया क्योंकि ए पूरे हलके दी रहली सी तो एदा जिड़ा माना आपनों मिले है एथे होर बहुत गोविंद कांड़ा जी आया हो इने बहुत मैक का नमा इस आया मैंनों कुछ नामान नहीं पता जो भी अथे मेरे भी राये ने असी आपने नगर बनियों ओनानों जी आया कहने है तो सोनु वासी कोई बेंती है भी किसे दिया गलाज नहीं होना तुसी जेड़ी बोट पहुणी है ओ बकास दे ना दे पहुणी है ओ सनु कैन दी जोग ना देता हो वे सो टैम नू देख दे होए मैं सोड़ा ज्यादा टैम ना लेंदा हो अब मेरे बलो फेर एक कवरी सारे नू वाही गुरुजी का खाल सा वाही गुरुजी की पते हमारे बीच भारतिया जंता पार्टी के राष्ट्रिय सचीव हर्दिल अजीज बाई मनिंदर जी सिंग जी सिरसा पहुँचे हैं और मैं चाहता हूँ कि एक जोरदार नारे के साथ हम इनका स्वागत करें पोले सो निहाल और मेरा निवेदन है भाई रूलदू नंबरदार जी से और शाजिंदर जी से कि मंच पर आएं और बुक्ये देकर भाई मनिंदर जी सिंग सिरसा जी का स्वागत करें हमारे बीच में भाई गोबिंद कांडा जी आए उनका भी स्वागत करते हैं और स्वागत है इस जिला की बहुत बड़ी हस्ती भाई मीनू बैनिवाल जी का जो अपने हजारों समर्तों के साथ हमारे बीच आए हैं उनका भी इस धर्ती पर इस धरा में इस पार्टी में अभी नंदन है वंदन है इस्तकबाल है बहुत बहुत स्वागत है मैं निवेदन करूँगा भाई बुटा सिंग जी से और भूरा राम जी से की आधरनिया जगदीश चोपडा जी का स्वागत करें और इसी के साथ मेरा निवेदन है कि बड़ी ही दमदार आवाज रखने वारी एक दमदार शक्षीत भाई गोविन जी कांडा की वो मंच पर आएं और हम सबसे रुबरू हों भाई गोविन जी कांडा मंच पर बिराजमान सिर्षा जिला धक्ष बहन छोटी नितासा जी हमारे लोग सबा परभारी सिरी बेद प्रकास जी फूला भाई सिरी बलकोर सिंग जी और अभी अभी हमारे बीच में भाई मंजंदर सिंग जी सिर्षा यहां पहुंचे हैं भाई रामचंदर जी कंबोज भाई मक्षनला जी सिंगला भाई अधित्य जी देविलाल भाई गंगा सागर जी कहरवाला सिरी मति रेनू सर्मा जी सिरी अमीर चंजी मेता सिरी संतो जी जग्गा और हमारे बीच के अंदर हमारे पिता के समान जगदीश चोपड़ा जी, भाई वुपैस मेता जी, सिरी राकेश जी, सभी भाजपा का मुख है परिवार मंच पर बिराजबान, मेरे सामने बैठे मेरे साथियों भाजपा के परिवार के सदस्य हैं, कालावाली हलका, और अभी अभी भाई मिनू, बैनिवाल जी आज यहां पधारे हैं, हम उनका भी आरदी का विनंदन करते हैं, उनके साथ आज जो हज़ारों की संक्या में मेरा आयलनाबाद का परिवार आया है मैं आप सभी का हार्दी का विनंदन करता हूं आप सभी का धन्यवाद करता हूं और अभी हमारे बीच में थोड़ी देर में पूरा मुख्य मंतरी स्री मनोरलाल जी आहां पहुचने बाले हैं वो मुख्य बातें आपको बताएंगे साथियों ज्यादा बात करने की जूर्ट तो है नहीं क्योंकि जो विकास कारिया भाजपा ने करवाया है अपने साड़े नो साल के कारिया काल में माननिय मुख्य मंतरी मनोरलाल जी ने उनका आपके हलके से MLA नहीं है काला वाली से MLA नहीं है लेकिन आपके काला वाली में जो बिकास कारिये करवाए होंगे वो पचास साल में भी नहीं हुए जो इन्होंने नो साल के अंदर आपको करवाए है बिना मांगे आपको काम दिये होंगे बिना पुछे आपको काम दिये होंगे हमें उस विकास कारियों को देखते हुए और जो काम भार्थ के अंदर हमारे माननिय परधान मंत्री जी ने किये हैं उन कारियों को देखते हुए हमें जरूरी है कि भार्थ वर्ष से एक चार सो कमल के फूलों का गंबला हम हमारे परधान मंतरी जी को भेट करने जा रहे हैं उसके अंदर एक कमल का फूल हमारे सिरसा से जरूर जाना चाहिए भारी से भारी बोटों में हम भाई अशोक तबर जी को अपना सिर्वात दे कर ये कमल का फूल यहां से काम्याब करकर उस कमले के अंदर लगा कर माननिया भरधान मंतरी जी को वो गमला भेट करेंगे उस कमले के लिए में तन, मन, धन और जहां भी हमारी तागत लगस के हमें लगानी है और सभी को बताना है कि जो विकास कारी है जो काम भाजपा सरकरवा सकती है निस्पक्ष काम वो कोई और नहीं करा सकता आपने सभी देखे हैं, आपने सभी पार्टी हैं देखी है लेकिन भाजपा जो काम करवा सकती है वो कोई नहीं करवा सकता तो आने वाड़ी 25 मई को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपना एक एक मत कमल पर निकाल लगा कर भाई अशोक तवर जी को कामियाब करें धन्यवाद जैहिं जैहरियादा भारत माता की अब मैं नवेदन करूंगा की बिंदु शर्मा और उनकी पूरी टीम हमारे MP बहन सुनीता दुगल जी का सवागत करे बिंदु शर्मा जी भारत माता की भारत माता की अब मैं नवेदन करूंगा की हमारे परमादर्नियां शिरी जिगदीग चोपडाजी से वो आये और अपना अदभोधन दे जिगदीग चोपडाजी मंच्ते विराजमान पारती जनता पार्टी दे पूरे देश दे सेक्टरी वज्यों कम कर रहे सरदार मन जिंदर सिंग जी सरसा लेकिन एक पविखवानी करना के ए सरसा जड़ा है सरसा ए सरसे दा ना पूरे हिंदुस्तान दे अकाश्ती बुलंदियां ते पुचानगे और ओ देन आएगा अज भी ओ देन है जदो असी फखर नल कह सकने है के एस मिट्टी दा बेटा अज पूरे हिंदुस्तान दे वेच सरसा दे नानुरोशन कर रहा है मैं अपनी तरफ हूँ तो अड़े सब दी तरफ हूँ दिलां दी गैराईत हूँ ओनादा हार दिक स्वागत करदां अभिनंदन करदां मंचते विराजबान साड़े थोदी सांसद पैन सुनिता दुगगल जी आदित्ते चोटाला जी हुने हुने आपने विच्पधारे कैप्टन मीनू बैनिवाल जी साड़े बहुत ही हुर्जावान निताशा सिहाग जी साड़ी सीनियर नित्री रेनू शर्मा जी सागर केरवाला जी अमीर चंद मैता जी और बहुत ही अजीज और प्यारे गोबिंद कांडा जी जिननने हुने हुने इना दिना वेची सरसे दिविच बहुत वड़ी देन दित्ती है और रामचंदर चत्रपती जी और सब तोस वड़ के रामचंदर जी कंबोज जेरे अज़ दे इस पूरे किरदार दे दुला ने सरदार बलकौर सिंग जी एक वरी इना दे वास्ते भी जोरदार तालियां वजा दे हूँ सजनों ए रोडी दा इलाका ए बड़ा खुश किस्मत है ए थो नमे इतिहास दी हमेशा रचनाउं दी है शुरुआत किती जन्दी है अज भी जदों के अपने देश दी सरकार दा चुनाव करन जा रहे हैं सरसा जिले वेच अज रोडी तो उस अभ्यान दी शुरुआत किती जा रही है ए शुरुआत हिंदुस्तान दी तकदीर नो बदलन वाली है एक कोई छोटा मुटा चुनाव नहीं अज सारी दुनिया वेच हिंदुस्तान दा डंक का अकाश दी बुलंदियां चाहे देव लोग तो उत्रिया हुया एक देव दूत जिननों लोग केंदे नरेंद्र मोदी उसने हिंदुस्तान दी तकदीर दे विच चार चर्नल गाजिते ने पिछले दस साल दे हुनना दा किरदार मैंनू याज भी याद आ रहे है अमरीका दा राष्टपती दुनिया दी सब तो वड़ी पावर अमेरिका ध्यजिक दा राष्टपती अमरीका है अमरीका दे इतिहास विच अमरीका दी तरती ते एने वड़ी जन सबा एनन वड़ा जलसा अमरीका दा कोई वी राष्टपती नहीं कर पाया लेकिन हजारा Configra किलोमीटर दूर तो आके पारत दा प्रदानमंत्री पार्दमा दा बेटा त्वाड़ावीर नरेंद्र मोदी अमरीका दी तर्थी ते एन्नी वड़ी जनसभा कर गया के अमेरिका दे अज दक दे सारे इतिहास खतम हो गए सजनों एक कोई छोटी मोटी गाल नहीं है मैं सुन रहा सी पाकिस्तान दा मीडिया ओ कहरे सन पाकिस्तान दे किसे भी हलकेतों नैशनल असेंबली दी चोन वास्ते अगर नरेंद्र मोदी आके खड़ा हो जाए पाकिस्तान दा वड़े तो वड़ा नेता उसने सामने आ जाए उसनी जमान ते जबत हो जाएगी ये मैं नहीं कह रहे है ये पार्ती जनता पार्टी वाले नहीं कह रहे है ये पाकिस्तान दा मीडिया कह रहे है कहनदा पाव ए के इन नरेंद्र मोदी इश्वर ने पे जया अपना नुमाएंदा हिंदुस्तान दी तक्दीर नो बदलन वास्ते पिछले दिना पारती सरकार और हरियाना दी सरकार उन्हाने जिनने कम किते मैं अगर गिनान लगां ते कल स्वेर दा सूरज ओग जाएगा लेकिन वो कम खतम नहीं होनगे मेरे तो वद तुसी जानूँओ और जान देओ अगर हिंदुस्तान नो अपाँ चानेयां के आन वाले टाइम वेच दुनिया दे वेच एक नमबर दा देश बने ते अपने वास्ते कोई लंबी चोड़ी गाल नहीं करने ही बहुत कोई लंबा चोड़ा कम नहीं करना अपाँ सिरफ एक त्वाड़ा एक वोट हिंदुस्तान दी तकदीर नो बदल देवेगा इस करके आज ज़दी सब तो वड़ी देश सेवा कई वरी आपा सोचनेयां सर लेकिन आपाँ वी देश सेवा कर सकनेयां अच्छे आदमी दा चुनाव इस सब तो वड़ी देश सेवा है इस करके मैं तो अनू बड़ी विनमरता नाल बेंती करदा के इस देश दा पविक तो अड़ी आतविच है आज तो लेके पच्ची मई तक जेवे करविच किसे बे मीदनेदी शादि होगे ना नींदनी आंधी अपना अगल बगल अपना मवल्ला अपना पेंड अपने रिष्देदार अपने सजण मित्तर कोई वी येस्तो वंजानी रहना चाहिदा अपने संदेश हर गलीविच जाए हर महलेच जाए हर महलेच जाए हर चुंपडीच जाए कि हिंदुस्तान दी तक्दीर नरेंदर मोदी दी मुठीच है साड़ा एक एक वोट कमल दे फुल ते लगे ताके आनवले टाइम इच हिंदुस्तान मी कमल दे फुल वंग खिड़ जाए और ओ सिरफ त्वाडे आते चाए मेरी बहुत विनम्मर बेंती है कि असी आज अपने देश ता तरम डिवाए और कमल ते मोरा लवा के पार्ती जनता पार्टी नरेंदर मोदी दे नित्रत्वे विच सरकार बना के हिंदस्तान नू दुनिया दे बुलंदियां दे पुछा दे ये जै हिंद जै भारत दन्यवाच उपड़ा जी आप सब के लिए खुशकबरी है कि जिनका हमें बड़ी शिद्दत से इंसार था बड़ी मोहबत से जिनका हम इंदजार कर रहे है आधरनिया मनोहरलाल जी वो लेंड कर चुके हैं चंद पलों में वो हमारे बीच में होंगे और जहां तक मेरी अवाज जाती है उनसे मेरा निवेदन है कि वो सबागार में आ जाएं आपके लिए कुर्षियों की विवस्ता है और बहुत अच्छा एक महल है बहुत खुश खबरी आपको यह से मिलने वाली है जहां तक मेरी अवाज जाती है सभी से निवेदन है कि वो एक बार पंडाल में आ जाएं बेंती है साड़े जिला जैक्स जी नू निवेदन कार दिया कि अपने युवा नेता पूरव सरपंजी दे स्पुतर रिशु जिंदल जी एना नू पटका पुआ के जोईन करवाया जावे पैन जी सुनीता दुगल जी मंजिंदर सिरसा जी जुवा नेता नू आज अपने परवार दिवचे शामल कीता जावे रिशु जिंदल जी भारत मता की भारत या जनता भारटी तो मैं निवेदन करूँगा आपकी काला माली की धर्ती पर जिनोंने भाजपा के लिए बहुत संगर्ष किया हमारे इस मेरा निवेदन है पुलिस परशाशन से कि करय करताओं को किर्पया अंदर आने दें अंदर पूरी विवस्ता है और मैं निवेदन करूँगा बैर रेनुजी शर्मा से कि वो मंच पर आएं और हम सब से रूबरू हो और सागर में गागर भणने का काम करे बैर रेनुजी शर्मा भारत मता की भाई आवाज नहीं आरी के बाद चाहे चुए थोड़ी कम पी लगा है थोड़ी जोरदार आवाज सीम साब पहुंच के रोडी के अंदर इसलिए आवाज जोरदार होने चीए आपकी बारत मता की भारत्य जन्ता पाटी अबकी बार अबकी बार नेन्दर मोधी नेन्दर मोधी आदर और संभान के योग दिल्ली से आये हुए हमारे नेता महेंदर सिंग जी, शिर्चा, हमारी MP, बहेंड सुनिता दुग्यल जी, जगदीश चोपडा जी, मिनू वेडिवाल जी, गोविन कांडा जी, अमीर चन जी, बुपेश मेता जी, सागर जी, वे मंच पर विराजमान, सभी नेतागर्ण, वे काडा वाली हलके से आये हुए, मेरे सभी भाई बंदू, कारेकरता बंदूओ, आज हमारे लिए सोभाग्या का दिन है, कि आज इतनी बड़ी संख्या के अंदर, आप सब लोग यहां पर पतारे, और हमारे पूरुम में मुख काफी देर से आये हुए हैं, आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है, कारेकरता बंदूओ, अब हमारे लिए सोभाग्या की बात ये भी है, कि दस साल से जिस परधान मंत्री ने हमारे लिए काम किया, उनका कर्च चुकाने के लिए हमारा वो दिन आप आने वाड़ा है, कार बढ़ा कारेकरता बंदूओ, आने वाड़ा समय आने वाड़ा समय ये बताएगा, जैसे कि जगह जगह हम अगर कहीं गाम में जाते हैं तो पूछते हैं अब क्या हाल है क्या आपका विचार क्या है और आपकी इच्छा क्या है तो हर आदमी गाम का एक ही बात कहता है कि जी जिवें भी है कोई भी रुसे मने कुछ भी करे पर आउगाता मोदी ये बात आज गाम का हर आदमी कह रहा अज अगर किसी आदमी को जुरूरत है विमारी के अंदर तो वो व्रक्राइश्स के जूरुत है। विवस्ता मोदी जी ने कर दी, अगर अपने बच्चों की पढ़ाई की अगर जुरूरत है, वो विवस्ता मोदी जी ने कर दी, हर तरह की विवस्ता जो है मोदी जी ने कर दी, आपने देख रहे हैं कि जगें जगें, आज सड़के, स्कूल, होस्पिटल, जगें जगें बन आज से मेरे ख्याल 10 साल पहले मैं आपको बताना चाहूंगी जिस टेम की 2005 के अंदर मैंने यहाँ पे इलेक्शन लड़ा था रोडी के अंदर और उस टेम जो है यहाँ पे सडकें भी नहीं थी और आज उसी रोडी की शकल जो है बदली हुई है कारेकरता बंदुओ जिस टेम 2006 के अंदर हर्याना के अंदर सरकार आई थी उस टेम जो है मनोर लाल जी जब पहली बारी कड़ावाली अंदर आये थे पहली बार जो कड़ावाली के अंदर है उन्होंने डी सी को कहा कि आप जित्ती भी मंगे हैं वो आप पूरी आप लिखके लाएं तो करेकरता उन्हें अपने सार काम जो है उन्होंने दिये तो हमसे लोग मजा कर रहे थे कि आपने इतनी मांगे रख दी आपकी कोई मांग पूरी ओने वाली नहीं है पर करेकरता बंदुओं मैं आपको कहना चाहूंगी उस टैम के हमारे मुख्य मंत्री जी मनोर लाल जी ने एक-एक मांग को उसी का प्रणाम है कि आज इतनी बड़ी संक्या के अंदर आप सब लोग अधरनी अमनोर लाल जी को सुनने के लिए आए हैं धन्यवाद जैहिंद हर दिल अजीज हम सब का मारदशन करने के लिए हमारे पूर मुख्य मंत्री हमारे नेताब नोर लाल जी पहुंच चुके हैं इनका बड़ी शिदत के साथ इंतजार था स्वागत करते हैं अभी नंदन करते हैं और जब तक वो मंच पर आए हमारे नारे रुकने नहीं चाहि भारत मता की भारत मता की भारतिया जंता पार्टी भारतिया जंता पार्टी अब की बार भारत मता की भारत मता की भारत मता की भारतिया जंता पार्टी जिंदा वाच पारतिया जंता पार्टी जिंदा वाच पारतिया जंता पार्टी जिंदा वाच मेरा निवेदन है कि सभी एक बार अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे आदरनिया मनौरलाल जी के स्वागत में निवेदन है कि सभी अपने स्थान पर खड़े होके तालियों के साथ उनका स्वागत करेंगे आदरनिया मनौरलाल जी को जैशिरी राम आजनिया मनोरलाल जी को जैशिरी राम आपकी तालियां, आपके नारे, आपकी दुआएं, आपका सने रुकनानी चाहिए हमारे बीच हर दिल अजीज नेता, हमारे यशिवी, तेजस्वी, औजस्वी मनोरलाल जी बीच में पहुंच चुके हैं आपकी और से इनका अभी नंदन है, वंदन है, और फिर से नारा लगाएंगे, बोले सोने हाँ बारत मता की बारत मता की बारत मता की वन दे, वन दे, अब की बार मती सरकार, अब की बार मती सरकार मता की मेरा निवेदन है भाई, बलकोर जींग से और हमारे जिलाध्यक्ष निदाशाजी सिहाग से कि वो आदर निया मनोरलाल जी का हम सब की और से स्वागत करेंगे बुके देकर, किरपान देकर हम सब की और से स्वागत होगा बारत मता की बारत मता की वन दे मैं निवेदन करता हूँ कि हमारे चारो मंदल दक्ष आकर एक शाहल से आदर निया मनोरल जी का स्वागत करेंगे बारत मता की बारत मता की वन दे बारत मता की बड़ी देर से बड़ी का इंतवार कर रहे थे वो हमारे बीच में पहुंच चुके हैं उनका भी नंदन वंदन हो गया है और मैं निवेदन करूँगा हमारी जिला की धक्षा बेंट शिरीमती निताशा सियाग से कि वो मंच पर आएं और मेरा ये भी निवेदन रहेगा कि जितने भी वक्ता आ रहे हैं वो गागर में सागर भरने का काम करें क्योंकि खुले दिल से खुले समय से आज हमादर्निया मनोहरलाल जी को सुनना चाते हैं भारत माता की सबसे पहले आज रोडी गाउं के अंदर हमारे बहुत ही ये शस्वी और बहुत ही लोक प्रिय माननिया मनोहरलाल जी आज हमारे बीच में आए है हम उनका तहे दिल से यहां पहुँचने पर बहुत-बहुत स्वागत करते हैं और मैं सभी से उन रोध करूँगी कि जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करें और हमारे मंजिंदर जी सिर्सा, हमारे लोकसवा के परत्याशी डॉक्टर शोकतवर जी सुनीता दूगल जी, जगदीश चोपडा जी, अदित्या जी, सागर जी, अमीर चन जी और हमारे बहुत ही वरिष्ट, हमारे भारतिय जंता पार्टी के परिवार के सभी सदस्यों को मैं हाद जोड़के वंदन अभिनंदन करती हूँ आपके सामने एक बात रखना चाहूँगी, पता नहीं इस मंच से मुझे वो बात कहनी चाहिए के नहीं पर मेरे दिल की एक बात है लोगों ने आज तक ये सुना है और मैंने भी लोगों से ये सुना था कि आज तक भगवान को किसी ने नहीं देखा बगवान की हम पूजा करते हैं, मंदिरों में जाकर उनकी अपनी आस्था जताते हैं लेकिन मेरा एक व्यक्ती का तनुबब है, मैं शिप बाबा को मानती हूँ और मैं जब भी मनोहर लाल जी की तरफ देखती हूँ, मुझे उनमें मेरे शिप बाबा नजर आते हैं इसलिए मैं कहती हूँ कि मैंने मेरे जीवन में भगवान को देखा है जैसे एक बच्चे को जरूरत होती है उसके माँबाप की और भगवान के आगे जब हम दुआ करते हैं कि भगवान मैं इस मुसीबत में आ गया हूँ, तुसी आओ, ते मेरे नाल, मेनू इस मुसीबत चो कड़ो ता मेरा है व्यक्तिकत अनुपब रहा, कि जदो में मेरे ते किसे भी तरह दी कोई मुसीबत आई ता मेरे आन तो पहल नहीं, माननिय बाउजी, मनोहर लाल जी ने उस मुसीबत का समाधान कर दिया था और सबसे बड़ी बात, आज इस मंच से मैं कहना चाहूंगी, कि ये कहने के लिए बात नहीं है और करने के लिए बात नहीं है जिनने भी मेरे वीर मेरे याँ पैणा मेरे युवा साथी ये थे बैठे ने इन अब दे दिल्चवी का गाल है जदो भी किसे भी बच्चे ने सरकारी नोकरी दा फारम पर या ओ हारा अपने देवी देवता जिनू ओह मन्द है ओदे अगे मथा टेक के जन्दा सी की परमातमा मैं तेरे ते सवामनी चड़ा हूँगा मैं तेरे पैदल यातरा करना हूँगा मेरी नोकरी लगजे लेकिन जदो वो नोकरी वास्ते पेपर देके करे आया और थोड़े दिना बाद जदो वो दा रेजल्ट हों दे ते वो बच्चे दा नाम जदो उस लिष्ट चाजन दे जीदे कोड ना ता देननू पैसे सी ना कोई वड़ी सिपारिश ती जदो उस गरीव कर दे बच्चे दा नाम सरकारी नोकरी चाजन दे ता ओदे दिल्दी वी अवाज है भी साड़े वास्ते ता जड़ा परमातमा आया है उत्तर के ओ तरती ते ओं मनोर लाल जी दे रूप चाहिए ते ओस एवा एस जड़ी अवाज मेरे दिल्दी है कि मैं अपनी जीवन दे विच साक्षात परमातमा नू देखिया है ता ओद बच्चे आदे भी दिल्दी एही अवाज है कि उनने साक्षात अपने दिल्दे विच जीनू ता रहा जिनना ने उनना इच्छा पूरी किती जिनना ने उनना नू सरकारी नोकरीयां लगवाया ता ओद इच्छा पूरा करन वाले खेचता है नाल बड़े प्यार नाल नाइव सिंग सैनी जीनू कुर्सी ते बठाया ता मेरे कोल बाउजी 10-15 बच्चे आंदे फोन आए ओ बड़े डरे हो एसी मैं उनना नू पुछया भी की गल केंदे जी दिल्द सरिफिक डर है मैं क्या जी दसो की डर है केंदे जी जिम ता मैं उनना नू केहा मैं के जिन्नी देर पार्तिय जनता पार्टी दी सरकार है उननी देर ता हे सिस्टम नहीं बदल सकदा लेकिन हाँ थोड़ा हे डर सच्चा जरूर हो सकदा है जदो पार्तिय जनता पार्टी तो इलावा दूसरी यां सरकार है जे आजन ता ओही तेस्वार्श देनाल नौकरियां लगन गियां लेकिन उनना ने मेंनु बड़ा होसले देनाल केहा कैन देजिए पार्थीय जनता पार्टी तो इलावा किसे नुँ वोट नहीं देने ते आण अली सरकार चाहे हो केंदर दी सरकार है चाहे हर्याने दी सरकार है असी सिर्फ और सिर्फ कमल दे फुल नू बोट देने आज उन्ना दे आश्वासन दे नाल ही मैं मानने मनोर लाल जी नू थोड़े माध्यां दे नाल एक प्रोसाद लवाना चाहूंगी कि साड़ी इस वार तीसरी वार केंदर चवी सरकार बनेगी ते तीसरी वार साड़ी हर्याना चवी सरका बनेगी तो सब्तों ज्यादा मार्जन दे नाल असी साड़ा कमल दा फुल खिला के सिर्षात उन्ना दी चोड़ी चपावांगे ए उन्ना नू विश्वास द्वोन वास्ते मुठी बंद करके जोर्दारी को दोगोश लगाउंगे तो उन्ना नू वे पता लगजेगा कि इ भारत माता की बहुत बहुत अभार जै हिंद्ध जै भारत जै हर्याना जै सिर्षा दन्यवाज जिला द्यक्ष जी अम मैं नवेदन करूंगा सरदार बलकोर सिंग जी पूरे विधायक वो भी आये और अपना उद्वोधन दे भारत माता की साथे ज़ रोडी पेंड़ दीस जनसवानू संबोधन कारनाई मेरे आदार्श मेरे बहुती सतकार जोग जिन्नाने हमेशाई अपने छोटे प्राधी दता प्यार दता है मान जोग पोर मुख्य मंत्री शिरी मनोर लाल जी पार्ती जानता पार्टी देश लोग सवादे उमीदवार मेरे वीर श्रिय शोक्तमर जी साड़े मोके ते सांसद जिन्नाने इस अलाके दी पांच साल सेवा कीती है कार रहे ने पैन सुरिता दुगल जी जिले दे पार्ती जानता पार्टी दे द्याक्ष निताशा से आग जी मेरे वीर हमेशें बहुत प्यार देन वाले वीर मिन्नू मेनी वाल जी साड़े जिले नू बहुत ही प्यार कारन वाले अपना मार्क दर्शन दे रे शिरी जगदीश चोपडा जी रेणु शर्मा जी बपेशमेता जी मेरे साथी रामचंदर जी कमभोज और जिन्ना दी बदिया तरीके दिनाल प्रवाशा दासके गएने जगदीश चोपडा जी सान्वेस पूरे जिले नू पूरी तना प्यार कारन वाले मेरे वीर मन ज़िंदर सिंग जी सर्शा साड़े पार्ती जन्ता पार्टी दे बहुती सिनियर नेता गोबिंद कांडा जी अमीर चांदमेता जी साड़ी मंडी करन बोर्ड दे चेर्मेन अधित्या चुटाला जी पूरी पार्ती जन्ता पार्टी दी टीम और मेरे सामने बैठे मेरे हलके दे मेरे अपने दी दिलां दी तडकन मेरा अपना प्यार मेरे अपने प्रहा मेरे अपने भीर मेरिया मतावा पहणा सब तो पहला सारे रड़के फते दी साज़ पाऊँआखो वाई गुरु जी का खालसा वाई गुरु जी की फते चुनावदा टाइम है चुनावदे टाइम दे उते रेलियां करनवास दे बहुत सारियां पार्टियां और गिन्या जिन्ना ने कदे भी मैं कह सकतें के इस कड़ावडी हलके दी सिर्फ राजनीती दा कीती है परते यत अर्थी दे कम कीता है ता साड़े मान जोग मुख मंत्री जी बैठे ने ना ने कीता है जदो ए मुख मंत्री होंदे सन मैं आपोजीशन दा मले होंदा सी तुसी सरा ने प्यार दे के पेज्या सी जदो मैं ना दे कोड बेंदा सी ता प्रावोकर दे मैंनों महसूस नहीं होया भी मैं आप पोजीशन दाये मिले हैं एस हलके दी सिवा कीती जो भी काग जेना दे सामने रख्या इना ने अखा मीज के पास कीता मैंनों अज भी याद है दो जार सोडा दे विच काडा माली दी रैली सी सारे हलके दी रैली सी ओदेवेंछ मैं शामल नहीं सी फिर भी मैंनों इना ने इससल तर दे क्या भी तुसी हलके दीना मंगा रखो ता मैं मान नल कह सकता हैं गवाई ही दे सकता हैं कि मैं div 90 मंगा लेहके दतियां साँ जिनना ने एक साइन दे उते सारियां पास करतीयां सी और जदों हलके दी गालाई भी हलके नुकी देने और रोडी बाले खाश करके जित्ती अपना जनसबा कर रहे हैं रोडी पिंड़ दे लोकानों इस गलते मान होना चाहीं दे रोडी नी सी ये जनसवा हो रही ये काल्याणी हो रही सी ते काल्याण वाली दे बिच बैठे मान जोग मुखमंत्री सनोदों इनना ने ये 10 क्रोड रपीया हलके वास्ते जत्ता तेक रोडी पिंडळु कल्ले नुँ पंच क्लोड रपिया जत्ता सी मेरा कहनदा पाव केणा ने किसे भी पेदपाव तो बचे न किसे भी एक खिते नुँ जाँ ेक हलके नुँ तरजीन ही नियु जत्ती जैसब का साथ सब का विकास हे ना ने जवानते लें अंदा साड़े विच्कार आये ने, साड़े कैंडिडेट अशोक तमर जी बैठे ने, साड़िया नजराच एक को चीज दिस रही आज, नरंदर मोधी जी, शिरी नैव सिंग सेंडी जी मान जोग मुख मंत्री, साड़े पूर मुख मंत्री शिरी मनोर लाल जी ते का मलदा फॉल, अज आपा इना दी ताकत बनके, हर एक जिते भी बैठे हैं, जिते भी खड़े हैं, जिते भी काम कर रहे हैं, जे मैं कमादा जिकर करूँगा, मैं मोटे तो औरते दसे हैं, जे मैं कमादा जिकर करूँगा, ता मैं सारा टायम, मान जोग साड़े पूर मुख मंत्री जी दा ले जूँगा मैं चौँदा नी के अपने मुखार बें तो अपनियां गल्ना दसन गई अज दाए ठाठा मार दाए कट मैं मान्जोग पूर मुख मंत्री जी नू साड़े उमीदबार नू साड़ी पूरे टीम नू अपनी नू ये बिश्वासत वोना चौने के लोग प्यार नाड़ आए ने मान्जोग पूर मुख मंत्री जी मैं एक भी पिंडनी गया किसे नू सपैशल तो औरते इनवाइट करनी गया सिर्फ मेरे प्रावानू मैं एक फोनते मैसेज लाया है अज तो अड़े पे आरदा सदका तो अनू सुन वास्ते आए ने ए हलकाई जीड़ा ए मान्जोग मुख मंत्री जीने हमेशे तरजीते रखे है ते मैंनू मान है के हुण भी अपने निगाच अपने देलच अपने दिमाग चे रख देने जदो भी मैं मिल दें एक आड़ा वाड़ी हलके दा हाल चाल जुरूर पुष दे है और एक एक बंदे दा नाम लेके एक एक पेंड़ दा नाम लेके क्योंके मैंनू पता है कि इन्ना ने ए हलका जीड़ा मोटर सैकल ते स्कूटर ते कुम्भी है एसलिए इन्ना दे देल ब क्या हुए है अचार सेंता लगी हुई है मैं कह सकते हैं दावे नाल के जो तुझी हरेना सरकार्तों करवा सकते हो ओ तुझी करें पिछे नहीं हटोंगे नाहीं हटें हो ए रोडी पेंड़नों मैं जित्थे आपां बैठे यां एस पेंड़नों एक बहुत जरूर तैज मैं मैंनु पता है कि मांजोग मुख मतरी शिरी नायव सिंघ जी सैनी जदों तुझी लखीर जित्थे मारते होंगे उसे लखीर नुप्रवार्र कर दें गए एयना धी मैंन मंगे जदों भी एलेक्शन होके हटन गे यह मैं मैंन मंगे जड़ी हो पूरी करने है एक होर मंग जड़ी बार बार सादे हलके तो उठके हों धी है पांमे मेरा विशा नहीं सी पर फिर भी मैं याद करूना चौन है कि सारे हलके ले बैच जड़ी सेम दे पाणी सी एत्षियो बंद कीता गया है हुझ जड़ा का गादी है जड़ा के भलाटदा पाणी जड़ा जड़ा मार करता है का गर्दा ए लोग एश पाणी तो बाचेने तिहाईने जे तुस्य इस तराजी होता हमां जो पूर्मकमतृ नो नो मंग तो अड़े हस्थचड़े करके तुस्य कहाओ के पाणी जड़ा सारे इस हलके नो मिलना चाहीं दे, जड़ा के हलके नो बहुत जरूरी है, जमान जोग पूरमकमा, इत्थे का गरदा पाणी दे देओंगे, तब मैं समझूँगा, इह हलका समझूगा, के तुसी एक एक कार दे, एक बच्चे नो एक नौकरी दे देओंगे मैं एक बार फेर तो अड़ा इते, पहुंचन ते तुसी, मैं ज़्यादा तो समा नहीं लेना, मेरे बीर जड़े इते, स्पैशल तो औरते आये ने, मैं एक बार यूना दे नाम, लोगा जिना ने इस पूरी जनसवा नू सफल करोण वासते, जा सफलता देन वासते, दिन संग जी मैता सरपांच मुसाववाला, जगदीश सरपांच बड़ा गुडा, अजब गुदारा जी नांदगड, दर्शना देवी 85 रसूल पर, रजे सरपांच जी मरुवाली, गुर्जीर संग जी सरपांच पावदीन, समर्त नेज्या जी कोटली, राय संग जी देढू चत्रिया, विजे संग देडू जी सरपांच मुक्यते चत्रिया, कुलवांत संग जी पूरव सरपांच नरेल खेडा, हरदीप संग जी सरपांच नरेल खेडा, जसकार्ण संग जी पूरव सरपांच चोरुड रोही, पीम संग जी सरपांच लकडावाली, जक्सीर संग जी जोशन सरसाजी, पुश्पापेंच सरसेतों, बल्देव, जैमल सेठ जी, सकंदर पुर्तों, मक्षन सरपाँची लंगे वाला, गुर्मीर संग जी सरपाँच नागो की, कुलवीर सरपाँच मौजू खेडा, सोमन सरपाँच खेरेकां, निशाद सरपाँच खेरेकां, सरपाँच दडबी, किरेशन संदा जी दडबी, सुरंदर पाल जी सरपाँच मौरी याला, खन्ना सरपाँच जी सुचान, रिवेंदर जी रूड्यां वाली, पर्गड संग जी सरपाँच थराज, मंगर जी बुर्ज कार्मगड, रोताश सरपाँच फरमाई, ओं सरपाँच टानी खूब आली, गुर्मेल संग जी सरपाँच देशू खोर्द, जस्वेंदर संग जी देशू खोर्द, गुर्प्री संग जी संदू सरपाँच चोबडा, बुटा संग जी एक सरपाँच नेजा डला, रणवीर संग जी रूडाम वाली, शामलाल जी नंब नहीं ले सकता क्योंके टाइम बड़ा थोड़ा है मैं शार्या वास्ते तो अडे वास्ते एक बारी जकारा लाऊंगा और बिश्वास साड़े यदे पूरी टीम पार्ती जनता पार्टी दे अपनी बैठी है एस जकारे देन आलत उसी सार्या ने ने अदा सवागत भी करने औ और सार्यानों आपान बिश्वास भी दवोने कि आउन आड़ी पच्ची मही नू एथों देव मीद बार साड़े शोग तमर्जी कमल दा फोल खेलके जो के छाड़े मान जोग परदानमा तरी शरी नेंदर मोधी दी चोड़ी विच एस सीट पाके असी देनी हैं एक जकारे द ठंडा ना करो मेरे प्राव वो दब के जोड़ा के विश्वास दवाओ बोले सोने हाल बहुत बहुत आनवाद वाई गुरु जी का खालसा वाई गुरु जी की फते जोश भरने के लिए अभार है भाई बलकोर सिंग जी और मेरा निवेदन सभी वक्ताओं से की समय का ध्यान रखें कहते हैं कि ना वो शायर है शब्दों की ना बादशा है लफजों की बस बाते दिल से करती हैं जुबां साह देती है ऐसी ही सक्षियत मेरी बड़ी बैंट स सुनिता दोगल जी बलाल जी औना लाल बेठे हो ए अजय तक सनु तिया आन तो अड़ा मुख्य मंत्री आला ही रहन है कि करें दस साल कोई थोड़े नी होंदे तूसी मुख्य मंत्री रहो औना लाल बेठे हो ए साड़े सरसातों उमीदवार पायशोक तमर जी बहुत यादर नहीं मनिंदर जीत सिंग सिर्षा जी जना दे ना दे पिछे सिर्षा है जे ए सीट रिजरव दी लगदे अपना रिक्वेस्ट करके मनिंदर जीत सिंग सिर्षा जी नो कहन दे कि तुछ यत्थों चुनाव लड़ो बहुत ही आदर्नी है साधी जिलादी है धक्षया पेंड निताशा सिहाग जी मेरे प्रा जिना नो मैं मेरे ख्यालतों 1996 जान दिया जिडे आज साधी संगठन्दा हिस्सा बनन जारे ने एलना बाद तों बहुत यादर्नी है मेरे वीर मीनू बैनिवाल जी मैंनू लगदा है कि एह जड़ी एह कठ जड़ा हो रहा है एह अपने रोडी ते एलना बाद दोना दा मिलिया हो यार कठ जड़ा मेनू बैनिवाल दा ना लेंदे ही जेमें एलना बादे साधे वीर में वेक रही है थे बहुत ही आदर्नी है पूरविच साधे जिलादिय धक्ष रहे तेहों चेर्मेन वी ने साधे भाई अधिते देविलाल जी जोरदार ताली जड़िये अपने अधिते देविलाल वास्ते वी तुसी बजाओ और ना दे नाल बैठे होई जगदीश चोपडा जी जेरे पूरविच साधे येशस्वी मुख्य मंत्री जी देश सलाकार वी रहे ने उना तो बात बहुत यादर्नी है साधे केहरवाला जी उना दे नाल बैठे होई अमिचंद महता जी उना दे नाल बैठे होई बहुत ही समाज सेवी पिछले दिनों जड़ा अपनी रामदी यात्रा सी उना ने बहुत वदिया कठ कीता थे बहुत अच्छा प्रोग्राम कीता है है उजे साधे कोविंद कांडा जी बहुत यादर्नी है जना ने ऐसारा उपराला एथे कीता है अपने पूरविच विधायक भी रहे बहुत यादर्नी है बलकॉर जी जोरदार तालित उसी बलकॉर जी दे नासेख भुटाई उना दे नाल बैठे हुए पूरविच अपने विधायक रहे राणियां तो रामचंदर कंभो जी उना दे नाल भुपेश महता जी साधी पैंडरेनू शर्मा जी जेडी काला वाली तो चुनाव भी लड़ी है उना दे नाल बैठे हुए नए-नए चेर्मैन बने बड़ी ख मांसम्मान दे जोग याथे रुलदू जी, प्रिंस जी आडे, बहुत ही कारैकर्ता साडे होलों ने ते, मेरे सामने बैठे हो मांसम्मान दे जोग मेरे बड़े बुजुरगो मेरे माताऊं पे requirements, ते, प्यारे वीरो एमें लगदा है बाई जिमें एक होंदी है ना जदो मैं 2014 अफसर सी ते इंकम टेक्स दे कमिशनर दी नोकरी छड़के में राजनी दी चाही सेवा वास्ते ते जदो ओस टैम कोई वी अफसर जड़ा है ओ दी विदाई होंदी सी ना ते अपां फेरवेल पार्टी कर दे सी मैंनो भी आज एओ जा महौल लग रहा है कि जी मैं तुसी सारे आथे मेरी फेरवेल पार्टी वास्ते बैठे होई ते पांच साल तक 2014 नोकरी छड़के इंकम टेक्स कमिशनर दी मैं राजनीती चाही ते उस ते मैंनो याद है कि मैंनो साधे शीर्ष नेतरतव ने कहता सी कि 2014 चोदाश तुसी जड़ा सिर्षातों चुनाव लड़ना है मैं क्या ठीक है जी मैंनो ता कुछ पता नी सी राजनीती चाही उनने क्या कि तुसी जाके अरुन जेटली जीनू मिलके आओ पैंट सुषमा सवराज जीनू मिलके आओ ते अपने जड़े सिर्षाते आगू ने अपने जगदीश चोपडा जी उनना नू मिलो ते अपने अदर्णिया गनेशी लाल जी उनना नू मिलो मैं सारया नू मिली ओतों बाद उनना ने क्या कि तुसी मनोहर लाल जी नू भी मिलो तो मैंनू याद है कि रोत कि अपने जड़े पूरो वेच मंतरी होंदे सी मनीश ग्रोवर जी ओना दे कार में गई ते उठे पहली वार मैं साध्यादरनीया मनोहरलाल जी नू मिली मनोहरलाल जी मैंनू कैने ने कि तुसी ता अफसर सी तुसी की में राजनीतिच जा रहे हो मैं का जी मैंनू शीर्ष ने तरतव ने विश्वाश दिलाया है के सिरसातों तु आनू टिकट देवांगे तो तुसी पार्थी जन्ता पार्थी ता दामन थाम के उत्थो चुनाव लड़ो उन्हाने मैंनू हसके कैया के राजनीतिच एवे होंदे तुसी वेखलो कदे कदे नौकरी भी चली जान दिया तर टिकट भी चली जान दिया ओई गाल बनी मेरे नाल दो हजार चौदाच मेरी नौकरी भी चली गई ते मेरी टिकट भी चली गई ते ओधों बाद फिर मैंनू कहा गया कि तुसी चिंता ना करो तुसी 90 जड़ी भी अपनी विदानसभा उने ओथे तुसी जित्थे भी हाथ रखोगे ओथो तुँ आनू विदानसभा दा चुनाव लडावांगे मैं कहा ठीक है जी मैं कहा जी ओ फ्लाणी फ्लाणी जड़ी है विदानसभा ओ मेरे कारदे नजदीक है मैं सेवा वास्ते राजनिती चाहिए आँ बई मैं कम तो कम कदे किसे नों कोई दुख होए तकलीफ होए अधे कंटेच मैं ओथे पौँँ जावा ए विदानसभा जड़ जलां जी, कहने हाँ लड़ लो जी तुसी, मैं वो थे कम तो कम भी दो तीन माईंद ले बहुत मेंद की थी, बोकित पहुत मेंद की थी, तो ज़दों एंग टिकट दी गाल आई, तो कहन दे, जड़े सांसत सी, कहने ना जी, यह था ता चुनाव तुसी नहीं लड़ सकते, मै मैं नहीं जी तुसी कोई और विदानसभा वेखो ता फिर मैं कहा जी हुण की करिये तुसी कुम दे कुम दे कुम दे कुम दे कुम दे ते मेनव बड़े ऐस गलदी खुशी है के सिर्फ मेननू 15 वी दिन दा टायम मिलिया सी ऐस 15 वी दिना दे टायम दे अंदर अंदर एन प्यार एन असने हे मैननू अथों मिलिया के आज तक दे सारे रिकॉर्ड तोटगे पंजाँ हजार पांसो वोटां मैंनू पंदरावी दिनाच रतिया तो मिली अजे मेरे पागेच नहीं सी ऐस करके 435 वोटां तो मैंनू लगदा है पूरे हर्याना इस सब तो कम वोटां जड़िया ने उस तो मैं उत्थे जीत नहीं सकी ते ओतों बाद फिर मैंनू मान जोग मुख्य मंत्री जी ने चेर्मेन बनाया ओतों बाद 19 जहांके मैंनू टिकेट मिली ते ओस टैम भी मैंनू याद है जिनना प्यार तुसी सार्या ने दिता आज तों पहला सिर्षा लोग सभादा कोई भी सांसद एनने वोटना तो नहीं जीतिया जिनने वोटना तो तुसी मैंनू जिता के वड़ी पंचायत पेजिया तेन लाख दस हजार वोटना तो जिता के तुसी मैंनू वड़ी पंचायत पेजिया ति मैं भी अपनी मैनत पूरी कीती जे नमे कर सक दी सी तो अनुपता ये दो साल तक क्रोना चले गए वो तो बाप थोड़ा अंदोलन वगरा भी होया इस करके पर फिर भी पूरी मैनद करके मैं कम कीती पर अपां जड़ा है तुसी तो अनुपता है भी केंदरेच आज मान जोग पर दानमंतिर नरिंदर मोदी जी जिना दर डंका सारी दुनिया चवाज़द है उना ने मज़ूरा वास्ते किसाना वास्ते जिनना कम कीता आज तक कोई सरकार नहीं कर सकी एवे ही साड़े संत सफेद कपड़े साड़े संत मान जोग मुख्या मंत्री जी ने ऐस इलाके वास्ते बिना किसी पेद पाओगे जिनना कम कीता हर्याना सरकार पिछले 10 सालाच आज तक कदे किसी मुख्या मंत्री ने नहीं कीता चाहिए अपां गाल करिये ऐस इलाके दे बारेज जोवी कम जड़े ने तुसी एक वी कम तुसी सोचो मानेच तक तो अनू लगता है कि बिना किसी पेद पाओगे साडे मुख्य मंत्री जी ने ऐस इलाके दे काम कीते हुन देखो तुसी मान जोग मुख्या मंत्री जी मानेच से कि ऐस इलाके तो चिट्टा खतम होना चाहिए था उना ने डब वाली चो नया जिला बनाया होले होले सारे इलाकां चो उन चिट्टा खतम हो रहे है नशेबंदी बिल्कुल खतम हो रहे है नशाहून बिल्कुल खतम हो रहे है मान जोग मुख्या मंतरी श्री मनोहर लाल जी दी बदोलत एना ने जो मेनद कीती हो उस करके साड़े इलाकें जो चिट्टा बिल्कुल खतम हो रहे है एदे नाल नाल फोर वी अपना दस ये पोर्टल दा काम पोर्टल दा काम अज अगर दस साल आज किसी ने कीता है मान जोग मुख्य मंत्री जिने आज तुसी एक बटन दबाओ सारे काम तो अड़े पोर्टल दे हों देने चाहे तुसी आईश्मान योजना दी गाल करो चाहे तुसी परिवार पहचान पतर दी गाल करो तो अड़े राशन दी गाल करो कोई भी काम तो अड़ा है तो इसी portal ते एक बटन दबाओ ओ ते साधे सारे काम हों देने आज मान जो मुख्या मंतरी ने साधे संत जड़े ने उनाने गरीबा वास्ते, किसाना वास्ते मज़़ूरा वास्ते, जो portal ते काम कीते ने आज दख पहला का दे किसी मुख्य मंत्री ने नहीं कीते ता एस करके मान जोग मुख्य मंत्री जिने जड़ा निर्ने लिता है के होन एथों साड़े अशोक जी चुनाव लड़नगे मैं बहुत बहुत जड़ा है सर मत्थे रख दिया हो ना दी एस इम्तियाद दा ते एस करके मैं तौनू सार्या अगरहे कर दियां विंति कर दियां के तुसी एथों साड़े वीर अशोक जिनू जिता के वद तों वद मेर्तों भी ज्यादा वोटना पाके वड़ी पंचयत पे जो तांके अपनी कोशिश है जड़ी अपनी उमीद है अपकी बार चारसो पार जड़ है ओ नारा अपन पूरा करने है अपना चारसो दे चारसो कमल खिलानेने ते मान जोग नरेंदर मोदी जिनू तीजी वार पर दानमंत्री बनाने है साड़ी ता हसरत सी के असी हर्याना जवी तीसरी वार मान जोग मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी नू बढ़ां दे पर कोई गाल नी तुसी तौन नू पता ही है कि राजनी तीज कुछ भी हो सकता है ऐस करके साड़े मुचो तो अज़ेवी ने नहीं कलता अज़ेवी आई लगदा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने तैस करके मैं तौनू सारे अनू आगरह कर दियां के वद तो वद वोटां पाके तुसी पाई अशोक जीनू है तो जिता के वड़ी पंचैत पे जो बहुत बहुत जा अधा बहुत बहुत भान मुबारका बहुत बहुत ज़्यור जुव काम ना आव Crispy बहुत क्यान चात झाल मुट श्री वह घुजदी फटे students case यह यहाशा औरintend जी को दि बारत मता की बारत मता की बहुत बहुत तनवाद मंचसीन पार्ती जनता पार्टी दे हर्याने दे सब तो सीनियर अते हर्याने दे 10 साल तक सब तो काम्याब और मेनत कश साब का मुख्यमंत्री शिरी मनोरलाल खटड़ जी बहुत ही सतकार योग इस लाकेतों लगातार आप दोगांदी सेवा कार दे रही साड़ी पैन इतोंदी मेंबर पार्लिमेंट सुनुईता दुगल जी मेरे नौजवान दोस्त बहुत प्राणे साथी साब का MP अते होनवाले मेंबर पार्लिमेंट और BJP दे इतोंदे पार्ती जनता पार्टी दे कैंडिडेट शिरी अशोग तबर जी बहुत ही सतकार योग साड़ी पैन इतोंदी जिला परदान दिताई सिहाग जी साब का सतकार योग MLA और आज़िदे इस प्रोग्राम दे मुक्तारक सदार बलकार सिंग जी साब का MLA साब श्री जगदीश चोपडा जी राम चंदर कमोई साब फॉर्मर MLA गोबिंद कांडा जी इतोंदे बहुत ही सतकारित कैंडेट रहे और नौजवान साथी अधित्य चुटाला जी और मेरे परम मित्तर और बहुत मेरे प्राने साथी मीनू बेनिवाल जी सामने बैठे बहुत ही सतकारी थस्तियां गाजवाज के फते बलाओ वाहे गुरु जी का खालसा खालसा जी फते दा जवाब ते गाज के दिया करो वाई गुरु जी का खालसा फते आज मैं तो अड़े बेच मेरी पहन ने बहुत सुनी गाल कही पर मैं पहन सुनी ता जिनू कहना चौना है कि पहन जी तुसी MLA सी ता वी तुनी MPC ता वी मैं ही MPC थूँदा तवर जी MPC होन गे ता वी मैं ही MPC है थूँदा मैं नू माना MPC कोई भी बढ़े पर मेरे नाम दे पिछे सिरसा पका लगा हुए मेरे नौजवानों मैं तो मेरे वड़े बजर्गों बस एक गाल कहा कि अपनी गाल नू शुरू करूंगा मैं जो दो दिल्ली दे अंदर राज निती चाया मैं चुनाव लड़या मेरे यार दोस्त में नू कहीं ते यार तेरे नाम दे पिछे सिरसा लगा है कुछ पायर्टी लोगाने में नू सुझाव देता कि नाम दे पिछे सिरसा लगाने नाल कन्फ्यूजन हो जोगी तो अनू चुनाव लड़या दिक्कत आओगी तुसी अपने नाम जो तो अड़ी गोत रियार हो दे नाल चलो मैंनू क्या देखो मैं राज नितिजा जे पैर रखे आए पता निया कि वाद सकूँगा कि नी वाद सकूँगा नाम पहले चड़ दूआँ मैं अपना नाम ने चड़ूँगा नाम मेरा मनजंदर सिंग सिरसा है ते सिरसा ही रहूगा मैं MLA सिरसरे नाम तो लड़ लिया मैंनू बड़ा माना मैं दिली से गुरुदर अमेंजमेंट कमेटी दी मैंनू गुरू तेख बादर साब जी दे तर सदके गुरु गोवन सिंग पाश्या जी दे गुरु गरंसाहि माराई दी रहमत तर सदके मैं इनू दिली जी पहिला मैंसा सेखां जी नू दिली तो बारों जाके सेवा करना मौका मिलेया मैं आज तो अड़े वेच नरेंदर मोदी जी जो साड़े देश दे परदान मंत्रिया जिनना दी बहुत वड़ी देन है और मैं इस वास्ते उनना दे वास्ते हात मजबूत करनू तो अड़े वेच आया है मैं कोई राजनितिक पाशन नहीं मैं कोई अंध पागतवर कूँ कोई ए गला करनू कि वोटाँ पाओ वोटाँ पाओ वोटाँ पाओ मैं उनना चो नहीं मैं बहुत आतना गल करनवा रहें मैं समय दा है कि मेरी जनरेशन मेरी ओनवाली पीडी मेरी कम्यूनिटी अगर ताकतवार नहीं होगी अगर उन सही मौके नहीं मिलनगे उनना दे नुकसान उनना दे परवारिक नुसान उनना दे आर्तिक नुकसान क्योंकि असी मुनार्टी चाँ सो अनू हर कदम फूख फूख के चलन दी लोड़ा मेरे नौजवानों मेरे वड़े बुजुर्गों मैं तो अड़े चरना चे बेंती करना चाऊना है देश दे अंदर 10 साल तक मोधी जी परदान मंत्री रहे मैं तो अनू दावे ना कहीं ना है और ये मंच ते मैं बोल रहे हैं कोई भी बुजुर्ग नौजवान आके इदरे गाल दसना चाऊए मेरी गालनू के ते भी कॉंट्रिक्ट करना चाऊए ते जरूर आके करेगा मैं तो अंदर सकदा है सत्तर सालाँ चे परदान मंत्री आदी की सानू देना तेश देश दे परदान मंत्री मोदी जी दिकी देना देश अजाद होया उन्नी सो संताली दे अंदर पहले परदान मंत्री बने पंडजवाल ला नहरू और पंड़ा जवालना नहरु जी ने की ने कम कीता सिखा देनाल जेड़े मास्टर तारा सिंग जी जिनाने करपान काड़ के पाकस्तान ती असेंबली दे बार नारा लगाया सी पाकस्तान मुर्दाबाद मुस्लिम लीग मुर्दाबाद और पाकस्तान चे पारदा एप पंज आप जान तो रोक्या सिखा पंड़ जवालना नहरू नों हो दिया हीं पंड़ जवालना नहरू ने मास्टर तारा संग्जिव जेल च पाद ता एक पईदी देन दिती सिखन पंड़ जवालना नहरू जी ने उस्तो बाद 1905 जंग दें अंदर जेड़े साधे गुरू ता हम पहला उते छाड़ा है सी ननकाना साथ पंजा साथ करतारपुर साथ जेड़ा मातर चार किलोमेटर दूरा बॉडर ता हूँ खालसा जी मान चाहिनी बाईमानी सी है सरकार ते कि ज़दो 1905 जंग हो रही सी जर्नल गुरू हरबक्ष सिंग जेड़े क्यों स्वेले उत्वाद जर्नेल सी ओनानु पंड़ जवालनायर जी वोलो अदेश दिता जानदा है कि तुसी अमर सारनु चढ़ के ब्यास नदी दे परले पासे आजो खटर साल तवज्जो देो जे ब्यास नगरी दे परले पासे आजो क्यों कहिंदे अमर सारनु हुन बचाउना मुशकल या तु पाकस्तान दे कब जच नहीं जान दूँगा जर्नल हर बक्ष अपनी फोई देना चड़ाई कर देया और लहोर जाके अपना चंड़ा फेरा जिन देने ए पंड़ जवालना नेरू साड़ा दर्बार सावी पाकस्तान देन जणा चोंदे सी फिर वारी आजान दिया इंद्र गांदी दी उनने आके की किता सिरी दर्बार साथ ते हमला करता और शिरी अकाल तक साव वरगा ओ तक्त जड़ा अकाल तक्त या जड़ा उस गुरू दा साजिया तकत सिगा उन्हों तो पाते टैंक अनल टा टेरी कार देता आईने गुरू का रमरसार देंदर तो पां टैं काड़ के हरारा परवारानु का राचो काड़ के विदर दे कॉलीज अंदर नाजवान बच्चे जड़े पढ़ दे इस इंजिनरिंग कॉलीज है बारा बाई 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 साल इकी की साल दे बच्यानु जीनन वागिला की उतले फुलोरा तो थल्ले सुट्ट आ जानदा है अगला परदान मंत्री दे रूप चो सुपर परदान मंत्री सोनिया गांदी ते रहुल गांदियां देने की दिता 1984 सीदे कातरा नू सजन कुमार जगदीश टाइतर एचकेल पगत वर के लोगा नू तरमदाश शाष्त्री वर के लोगा नू के अंदर चुजईर बनाया मंत्री बनाया जेट प्रसुरक्षा दिती सजन कुमार जान दा पर सजन कुमार वर के लोगा ने हजारा लोगा नू मारंतो बाद अगर मंचा तो एक है हवाएं हमें पूच कर चलती हैं सोच के देखो साड़े ते की भी दिदिली बैठेयां ते मैं उस नरिंदर मोदी जिदा को टान को तनवाद कर दाएं जेडाज सजन कुमार कहिंदा सी हवाएं मुझे पूच कर चलती हैं अट साल तो तिहाड जेर्च बैटा हवावियोदे कोल ने जान दी आज हवावियोदे कोल ने जान दी एधेश दे परदान मंत्री नरिंदर मोदी दी देना जदो गुरु ओबन सिंग पाशाजी दा साड़े तेंसो साला मनाया पहली उना होया पूरी दुनिया दियां बैसियां देंदरे देननु सरकार ने खुद मनोना कीता गुरु गुतेक गुरु नानक देव पाशाजी दा साड़े पाशाजी दा साड़े पाशाजी साला पारदी सरकार ने पूरे पारत अंदर वदेश मनाया पर नाल नाल ओक करतार पूरसाब दा लंगा जेड़ी ऐसी सतर साल तो ने तरदास कर दे सीगे परदान मंत्री ना पाकस्तान दा विरोध होन दे बावजुद लड़ाई दा महाल बढ़े होन दे बावजुद क्या कि गुरुनानक देव पाशा जी का परकाश पुरु है इस परकाश पुरु पे हम हर हालत में पाकस्तान के साथ लंगा खुलेंगे गुरु नानक देव जी की किरपा सारी कायनात पे होगी ए देश दे परदान मंत्री मोदी दी सोचा सिखांदे परती मेरे विरो ताली तो जोर ना वजाओी ना सोच दे के उजे गल सिखी दी हो रही है मेरे विरो सोच के देखो ए मुलक अजाद हुंदा है इस मुलक दे अजादी दे अंदर जेड़े हुकमरान सिखे ओना दे मंच सिखांदे प्रतियनी नफरत और इनी बाई माननी सिखी ओना जेड़े इस देश दे अजादी तो बाद परदान मंत्री बन देने कलपना करके देखो अहसान फरा मोशलो की कर देने दिल्ली अंदर गुरु तेक बहादर जी दी शहादत होई गुरु तेक बहादर जी दा प्वेतर सान सीज गई साबा मेरे वीरो जदो दिल्ली च लोग होंदे ने सोच देने मुलक अजाद हो गया है हुण गुरु तेग बादर साब जी दी गाल हूँ जेड़े तलक जिन्यों दे राखे ने हुण गुरु गोबिन सिंग पाशा जी दी गाल हूँगी पर माफ करना जदो दिल्ली चोने आ ते सडका दे नामने औरंग जेब रोड अकबर रोड हमायू रोड बाबर जिसनों गुरु नामनक देब जीने जाबर कहके पुका रहे हैं उन्हा लोग आदे नामते सडकां कितियां गया है और जदो किताबा खोल के ऐसी स्कूलाच पढ़ दे सी सानु की पढ़ाया जान दाए औरंग जे बहुत अच्छा बादशा था अकबर इंसाफ करने वाला बादशा था बाबर ने तो इतना इंसाफ किया कि लोग रोने पढ़के इंसाफ देखके किताबां दे अंदर ना गुरु गोविन सिंग जी दा इतियास ना गुरु ते एक बादर साब दी गाल ना निहाच चिने जानवाले बाबा जोरावर सिंग ते बाबा फते सिंग दी गाल आज सानू मैसू सुनदाए कि केस तरह दी सरकार सी जालिम सरकार जेडी गुरु आदे नामादी बजाए सानू औरंग जेवदा इतियास पड़ोणा चाउंदी सी ए मोदी जी ने की कीता जदो दिली चराई सता संभाली औरंग जेवदा खुरा खत्म कर दिता ओरंग जेवदी नाम दिया सडकाते चड़ो औरंग जेवदे नाम दे शहर औरंग अबादवर के शेहरां दावी खात्मा करके औरंग जेवदा नहीं ए गुरु तेक बहादर जेवदा देश है औरंग जेवदा नहीं ए मोदी जी कहीं दे रहें मेरे वीरों सोचके देखो खत्र साब तुसी बहुत वड़ा दिन मनाया मैं अपनी जिंदगी देंदर लंबा समा गुरुद्वारा कमेटी दे पर बंदा जी सेवा चरे आएं मैं दावे नाल विश्वा आशना कैसा अगदा और तुसी बहे कहोगे अज तक गुरुतेग बादर साब जीदा इड़ा वड़ा द्याड़ा किसे नहीं मनाया जो खत्र साब ने मनाया ओथे चार लाक लोग गए मैं जो परदान मंत्री जी जी तो अन्वो समागम जोना चाहिए दा सिगा केंदे अप बंदा सिंग जी दी तर्थ सिगत वाड़े ते के स्रीपा गाव सजाई ते यकीन मन्यों एक पहली वरा देश दे त्यास होया सारी कैबनिट दे नाल नाल सारे विपक्ष दे नेता हुड़ा सावनों मंचते बठाया एक गुरुतेग बादर दा प्रोग्राम आए किसे जी दा मोदी जी पता की केंदे केंदे सिरसाजी वो प्रोग्राम भी करेगी सरकार करेगी और हम लाल के लिए पर प्रोग्राम करेंगे मेरे वीरो में तो नदसना चोना है हजारा साल तके इतिहास लिख्या जाएगा देश दा परदार मंत्री लाल के लिए तो केवल और के यह वाद एक परदानमंत्री देश दे नरिंदर मोधी ने जिए डू जी वड़ा लाल के लिए ते गए ते गुरू तेक बहदर साब जिदा परकाश्पुरू उससे लाल के लिए तो मनाया जितों कदी और अरंग जेब ने गुरू तेक बहदर जी दिशाद दा फरमान सुन आज इस बात की गवाही बरती है जो लोगों ने जुर्म किया जुनका नाम नहीं है और गुरु तेक बहादर जी की जैजैकार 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 हो रही है देजदे परदानमंत्री देजन संबोधित कर जैं कहीं देने मुझे ये कहते में कोई अतिशोत नहीं अगर गुरु तेक बहादर साब ना होते ना हम होते ना ये द्रम होता ना देज की ये सिमाएं होती देश देपरदानमंत्री मोधी जी और दुझे पासे साड़ा कतल्याम करके राजीव गांधी बछे लोग मन चलाके कएन जब बड़ा पेड गिरता है तो धर्ती हिलती है सदार जी यह देश देपरदानमंत्री मोधी जी ने जो कीता है ना मैं खाली तो अनुए नहीं मैं तो ऑनों दो गलना होर कैकर अपनी गालनूं समाट करूंगा. जे में मोदी जी दे शिकांदे परती कॉम ने सन्णल लगा ते मैं नू लाखडा राट हो सक दिया ए मैं वैसे नहीं कह रहे हैं मैं किताब बनाइयां मोदी जी ओते और तो अब तो किदाब पड़नी चाहिए दिया मैं लोगांच मन चाहिए जाके कि अगर इस किदाब दे अंदर जिनने कम मोदी जी ने किते ने अगर किसे परदान मंत्री ने 60 साला चोधी बराबरी चेस्तों अध्य भी किते हों मैं लोगान के ना मेरी किदाब भी सुट दियो मेरा नाम भी पाड़ के सुट दियो मोदी जी ने जो सिक कामली कीता है खाल साजी किसानी दा संगर चाल रहा सी असी वी तो अड़नालोस लडाईच खड़े सीगे आज देश दियो परदान मंत्री जिड़ा किसानी दा संगर ची adesso संगर ची हिमित सी परदान मंत्री जी ने तिन्ने कनून वापस लए गुरु नानक दे आज़ पाधशा जी दे वापिस लेता हूँ सदार जी अ मैबने 10 सasi परदारमंत्रिया साथ देना चाहिदा है नहीं देना चाहिदा है आज बड़ा तिला-जौि ए अवा चाहिदा नहीं देना चाहिदा कर एक पासे सत्तर साल साड़े ते तशद्ध टौन वाली कांग्रेस और दुझे पासे हो तशद्ध टौन वाले जेश पौन वाले देश देपरदान मंतरी नरिंदर मोदी मैं खाल साजी दो गला कैके अपने स्थार लऊंगा मैं तो नो जो इस त्यासी गला दासके चलियाएं तो आनू भी नहीं पता स्थार जी ए मोदी जी ने साधी पाशा नू बचोन वास्ते पंजाबी बोली नू गामा बोली नू दोन वास्ते एक त्यासी फैसला ले पचत्तर साच नहीं किसे ने लिया सी पारदी सरकार ने फैसला कीता जेडे त्वाडे बच्चे नवकरी लेना चौन देने पैरा मिल्टरी फोर्सीस अंदर सी आर प्या बी असेफ अंदर ओ ननो अंगरेज जी टेस्ट देन दी लोड ने ओ पंजाबी च टेस्ट देके ते सिद्धा पैरा मिल्टरी फोर्सीस नवकरी ले सकते ने जेडे त्वाडे बच्चे डाक्टर जी इंजीनियर बढ़ना चौन देने ओ ना नुवी जी और नीट दा जो पर प्रेम्ब्री टेस्ट उन्दा है उस टेस्ट अंगरेज जी पास करन दी लोड ने पंजाबी च टेस्ट पारके ते पंजाबी अंदर ही डाक्टर इंजीन मेरे विरो अंतंदर जो काम कीते मोदी जी ने ओधी लंबी लिस्ट पर मैं तुन्हें एक गाल दसना चौना है साड़ा मार्शल आटा गत का सोच के देखो इस मोदी दे मान जेंदर सिखांदे प्रती की पावना है जो मोदी जीने कार जयतेदार साहिबान लेके गया यह मेरी स्री साब होई ना किसे ने चेकर अधी कते मोदी किता है जर आप गूरो दे सचे सिख्यां थे सन्वसी नहीं साथ अक्का बंद करके आपनी देना चाहिए दा पैंच जाके टंडोरा पे टके पुछना चाहिदा है बीजेस मोदी दा साथ ना देए ते की दा देए मोदी जी ने उस गतके नू राश्ट्रिया खेड़ाच पे जिया है खेड़ाच पे डंडा मतलब जितरा तो आड़ी होकिया, क्रिकट, फुटबाल, बेडमेंट और टेबल टैनिस तुसी जिनों जितके हों देजे ते तो आड़े बच्चे नू पैल दी दरिश्टे नवकरी मेल दिया ते पैल दी तरिश्टे अडमिशना मेल दिया ने आड़े बच्चे होन जिडे गत्का जितके आउनगे उननों सरकारी नवकरिया चता मिलोगी और एह नहीं नहीं एकक बच्चे नूँ 6-6 लाखस प्या सरकार इनना उसायल दौण वास्ते एक-एक बच्चे नूँ दा छे छे लाग खर्प्या दे रही है गत के वाले बच्चे आनू ए मोदिज्री देना अंतंदर कि अंतंदर मैं जित्ते खटड़ साब दा तनवाद कर दा हैं मैं तुन्हें एक गार कहके चलिया हैं मेरे भी रो सानू 400 साल होगे सहिव जादा बाबा जो रावर सिंग बाबा फते सिंग जिदा इतियास दास दियां साड़े रागी ताड़ी किर्तनिये सारे परचारे को कोशिश कर दे रहे पर असी पंजाब दे लोगों नो इतियास निदा सके तो आड़े ना जिड़े साइट अरी बेट सारे राष्टर ने मनोड़ा हैं परदान मंत्री ने अलान कीता वीर बाल दिवस जो की सहव जादा बाबा जुरावर सिंग ते बाबा फते सिंग जिनू समर्पित किता हैं ओ दिहाडा पूरा देश मना होगा पामे को ओडियन होए पामे कोई हमाच्यल चरेंदा होए पामे पूर दे बच्चे तो अनुँ दूरों देखके कहने के ये बाबा जुरावर सिंग और बाबा फते सिंग के वारिस हैं हमने इनका इतियास पड़ा था ये देश दिपरदान मंत्री मोदी जिने दित दिया इस करके मैं तोड़ा सब्दा तनवाद करदा हैं और हम उमीद कर दाएं मेरे वीरो मैं तोड़ा प्रा ताड़े चर्नाच हत बनके बेंती कर दाएं कि आपन मोदी जी दा साथ देना चाहिए और ओना देथों देडे नुमाइं देने साधे प्रा अशोग तवर जी एक तरफ वोटना पाके जितोंड़ा जितोंड़ा जिरकारे जिरूप द भाई सिरसाजी के जोशीले उदविदन के बाद मंच पर मेरी आवाज मेरी मुराद एक ऐसे व्यक्तितव को जिसके लिए मैं एकसर कहता हूँ कि तितली तवर जो तुने कमल के फूल की पगड़ ली सारे रंग काइनात के आपकी मुठी में आ गए और मेरा निवेदन है ल बात रखेंगे हमारे परत्याशी अशोक तमर जी कि वो मंच पर आएं और अपने दिल की बात अब सबको कहें भारत मता की बारत मता की एक बार क्योंकि इतने बड़िया तरीके से विस्तार से हमारे क्या-क्या मोदी जी ने और भारती जन्ता पार्टी ने सिक भाईयों के लिए किया सिक इधियास के लिए किया वो बहुत विस्तार से बता के गए एक बार जोर से हम जैकारा लगाएं बोले सोनिया हमारे मंज़ पे यहां पर मुझूद हमारे बहुत ही आधनी है हर्याना के पूर मुख्यमंत्री और जैसा सब नहीं का कि दस साल हर्याना की सेवा की एक संत की तरह उन्होंने जीवन जिया और मुख्यमंत्री आवास का नाम भी संतों के नाम पर रख दिया कबीर कुटीर ऐसे हमारे बहुत ही आधनी है नेता मनोर लाल जी यहां पर बैठे हमारे यहां से सांसत बेंच सुनिता दुगल जी बाई मंज़ दर सिर्शा जी हमारे यहां से विदायक बलकोर सिंग जी पूर विदायक हमारे भाई रामचंदर जी सारे जितने भी साथी बैठे हैं यहां से लेकर के भाई गोविन जी, अमीर चन जी, भाई सागर जी, चोपडा साब, आदिते जी आज जो विशेश तोर पर पहुँचे हैं मुख्यमंत्री जी, वो मुख्यमंत्री जी हमारे मनोर लाल जी का आशिरवाद लेने के लिए भाई मीनू जी, इताशा सिहाग जी, हमारे वोपेश महता जी, रेनू शर्मा जी, भाई देव शर्मा जी, वेद फूला जी और पीछे मकन सिंगला जी से लेकर के हमारी पूरी जिले की लीडेशिप यहां पर है और सामने बैठे सभी मेरे बहुत ही सतकार योग है, मेरे संबानित बुजर्गों नौजवान साथियों, मातर शक्ती, जहां तक भी आवाज जा रही है, सभी हमारी रोडी के नगर निवासी क्योंकि हमारे भाई मंजीदर जी ने, बैठ सुनीता जी ने और उनसे पहले बोलने वाले वक्ताओं ने बहुत विस्तार से बात रखी है और मानिय मनोरलाज जी का चुनाओ का कारेक्रम है, हम सब जानते हैं अभी उनको इसार यहां से निकलना है और छे वजे उनको भी अपना भाशन यहां पर समाप्त करना पड़ेगा तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, मैं इतना ही कहूंगा साथियों से कि सारी बाते आप सब जानते हूँ कोई आपके लिए ना ये देश नया है, ना परदेश नया है, ना ये समाज नया है, ना राजनिती नहीं है, ना खेती किसानी नहीं है आप सब को पता है कि आपके मुद्दे क्या है और उन मुद्दों का समाधान कोन कर सकता है मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ इस बात को कह सकता हूँ कि देश की आजादी के बाद जिस तरीके से भारतिय जंता पाटी ने नरेंदर मोदी जी के नित्रितों में पिछले दस वर्षों में काम किया है, प्रदेश में मनोर लाल जी के नित्रितों में काम किया है और आने वाले समय में नायब सेनी जी के नित्रीतों में जिस तरीके से काम की कोशिश है साथियों ये रोडी से लेकर के पूरा सिल्सा संसदिय छेत्र और पूरा हरियाना इन काबिल हातों में आपका महफूज है इसलिए पूरी मजबूती से जो एक संकल्प लिया है बारतिय जंता पाटी ने आप सब ने हम लोगों ने मिल करके कि हमें 400 पार कराना है 2024 में 4 जोन को जब वोटों की गिंती होगी तो 400 पार का जो ये नारा है ये परवान चड़ना जाहिए ये फते होनी चाहिए और तभी मैं समस्ताओं की देश तेजी के साथ आने वाले समय में आगे बढ़ेगा और जो 10 साल में एक मजबूत बनियाद रखी है हम सब यहां पर बैठे हैं सब इस बात को जानते कि जब नीव खुती है नीव से जब बड़े बड़े पिलर खड़े होते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल काम होता है लेकिन जब पिलर खड़े हो जाते ग्राउंड फ्लोर का फर्स्ट फ्लोर का जब लेंटर लग जाता है तो अगर मजबूत बनियाद है तो 50 मंजिल इमारत खड़ी कर लो 100 मंजिल कर लो 200 मंजिल कर लो कितनी भी भवे जैसे राम मंदेर साड़े 500 साल बाद बड़ा है वैसे ही मैं समझता हूँ दिव्य और भवे इमारत अगले 5 वर्षों में खड़ी होनी है इसलिए आप सब लोग मोदी जी के विजन मिशन के साथ जुड़ें और सुनिश्चित करें कि 2047 तक हमारे भारत वो विक्सित भारत होगा अगले 5 वर्षों में हमारा भारत वो दुनिया की सबसे तीसरी बड़ी तागत होगा आने वाले समय में किसान मजदूर और हर तरीके से तागतवर बने मनोर लाल जी ने जैसे बिना पर्ची बिना खर्ची के एक एक गाउ में 200-200 नोकरी देने का काम किया है वैसे ही आने वाले समय में सरकारी नोकरी आपको मिले यहाँ पर उद्योग धंदे स्तापित हो पुराने समय में 2009 में सांसद बना तो जब मैं बात करता था उद्योग जगत के लीडर से बड़े-बड़े कंपनियों से कॉर्पोरेट से मैं कहता था आओ सिरसा बड़ा कुशार इलाका है बहुत खेती में नंबर वन है पूरे देश के अंदर यहाँ नर्मा, धान, किनू, हर चीज यहाँ पर ग्यों पैदा होता है, ग्यों में लगातार 3-4 वर्ष सिरसा जिला पूरे हिंदुस्तान में नंबर एक था तो आईए यहाँ पर कुछ शुरू करा जाए, लोग कहते थे connectivity नहीं है चोड़े चोड़े रोड बनाने का काम, आज मैं मानिय मनोर लाल जी का धन्यवाद करता हूँ क्योंकि यह डववाली के साथी भी कुछ साथी बैठे आदिते जी और एक-दो साथी हमारे यहाँ पर है उस समय कई-कई बार पत्थर रखे गए, जो डववाली का देव जी भी यहाँ पर बैठे लेकिन कभी ना तो आरो भी बना, ना कभी हाईवे बना उस समय शुरुवात हमारे समय में हुई, लेकिन उस समय चोधा में हम हार गे मुझे लगा भाई यह अब प्रोजेक्ट जो है, वो खटाई में चले जाएंगे लेकिन माननी है, मनोर लाजी ने ना केवल डववाली से लेकर के हिसार का फोर लेन रोड बनवाने का काम किया, बलकि उसके साथ-साथ जो भी और संभव था, वो कोशिश करी, और आने वाले समय में चोटाला गाउं से लेकर के और पानीपत तक का नया हाईवे भी प्रोज है, तो इसलिए साथियों, ये अगर कोई करेगा, तो भारते जंता पार्टी और नरेंदर मोदी जी और प्रदेश का, मनोर लाज जी और नायव जी का नित्रितों करेगा, इसलिए पार्टी ने आज मुझे एक बार फिर मोका दिया है, हमने पहले भी पूरी कोशिश करी, पूरी निष्टाई मांदारी से, लगातर हर तरीके से इस छेतर के लिए बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा, क्योंकि इकलोता, मैं सांसत था, एक विधायक उस समय थे, लेकिन आठ सीटों पे सरपंच का काम हो, विधायक का काम हो, छोटे से का काम हो, वो उन पांच वर्षों में हमने करके दिखाया, हमने विपक्ष की भी जिम्मेदारी और भूमी का निभाई, और मैं आज यहां पर उन तमाम साथियों से कहना चाहता हूं, कि साथियों जब समय आता है, तो देर हो चुकी होती है, कहते हैं, अब पस्ताय क्या होत वो इनके मारे हुए है, सताय हुए है, यह सोशन की दुकान है, यह कहते हैं हमारी नफरत की, और यह कहते हैं कि भाई हमने तो महबत की दुकान खोल दिये, अरे साथियों इन्होंने 50 साल, 55 साल जब इनको मौका मिला, सोशन की दुकान बनाई, एक-एक व्यक्ति का इस ये 40-45 दिन का सही उपियोग करिये और जैसे रोडी ने हमेशा मुझे बहुत मजबूती से जिताने का काम किया है मैं एक बार फिर रोडी की जंताव काला वाली और सिर्शा के सातियों से आवान करता हूँ कि आपको पीछे मुड के देखना नी पड़ेगा जिसके साथ इतना मजबूत रेत्रितों खड़ा हो जो हनुशाशित फोज हो जिसका कैडर मजबूत हो जिसके हमारे संगर्शिल और तपश्वी साती हो मैं समझता हूँ कि उनका भविष्य सबका होजवल होगा इसलिए पूरी ताकत लगाईए और आने वाले समय में चार सो पार करिए और सिर्शा का ये कमल बहुत मजबूती से खिले पिछली बार तीन लाग से बहन सुनीता दुगल जी को आप लोगों ने जिताने का काम किया अभी वो आमान भी करी थी उन्होंने भी लगातार संगर्श किया वो चर्चा भी करी थी कि भई मैं किस तरीके से राजनीती में आई वो कह रही थी कि ये फेरवेल है मैं हमारी बड़ी बहन को कहना चाऊंगा कि राजनीती में आना भी मुश्किल है राजनीती में जाना भ बात कई है मैं इतना ही उनको कहूंगा हमारे तो पुराने साथी रहे हैं 20-25 साल से संबंद रहा है कि उन्होंने इस पूरे इलाके का पिस जिले का नाम रोशन किया है इसी तरीके से रोशन करते रहिए मैं कोवीड के दोरान देखता था मैंने भाई साब को फोन किया कोवीड इसी तरीके से कायम रहे मैं एक बार फिर पुने आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं मानिय मनोरलाजी का एक बार फिर स्वागत करता हूं और उनको यही विश्वास दिलाता हूं कि जिस भाव और भावना से आप लोगों ने नरेंदर मोदी जी ने अमेश्या भारत में ये अपने आप में ये इलाका चमके ये हमारी सब की कोशिश होगी बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिंजे भारत वाई गुरुजी का खाल्चा वाई गुरुजी की भते बोले सो निहाल धन्यवाद आज का दिन निश्चित ही सिरसा की राज़निती में एक नई इबारत लिखेगा नई तिजारत लिखेगा नयायती हास रचेगा क्यूंकि भाजपा के विशाल परिवार में एक और अजीमों नजीम सक्षियत अपने साथियों के साथ शामिल होने वाली है और मेरा निवेदन है मेरी छोटी बहन जिलाद दक्षनी ताशा सिहाग से ते हुए आगे की कारवई संपन करवाएं सबसे पहले अभी जब मंच के माध्यम से मुझे परिचे की द्रिष्टी से कहा गया मीनु में जी राजनेतिक तोर पे समाजिक तोर पे जो सेवा करते हैं वो मुझे लगता है पूरे अल्लाबाद नहीं पूरे सिर्सा को पता है कि उनकी समाजिक जो गतिविदियां रहती हैं वो किस तरह की रहती हैं लगातार वो समाज की सेवा करते हैं और एक समाज सेवी के लाम से जाने जाते हैं और दूसरा परिशे, परिवार के नाते मैं देना चाहूंगी कि मिनू जी, वैसे मेरे बड़े वाई safety हैं क्यूंकि इनका ननिहाल और मेरे हस्बन का ननिहाल एक ही घर में है तो उस नाते से ये मेरे परिवार के सदस्य भी हैं तो आज परिवार के सदस्य के नाते भी और राजनेतिक सदस्य के नाते भी आज वो हमारे भाजपा परिवार के अंदर समलित हो रहे हैं हम भाजपा परिवार की तरफ से और जिला द्यक्ष होने के नाते हम ये पूरा अश साथ उनको पूरा प्रेम प्यार्स नहें और ऐसा ही सहयोग उनको मिलेगा जिसकी अपेक्षा के साथ आज उन्होंने भारतिय जनता पार्टी का दाबंध हमा है हम पूरे परिवार की तरब से उनका भारतिय जनता पार्टी में बहुत-बहुत स्वागत करते हैं अविनंदन क करते हैं और हम अब उनको कि सबसे पहले मैं रोद करूंगी मानिय मुख्य मंतरी जी से कि उनको पठका पहना कर उनका भाजपा के अंदर स्वागत करें मिनु जी को जैश्री राम भारतिय जन्ता पार्टी अब की बार तीसरी बार भारतिय जन्ता पार्टी बले सोने हाँ गव माता की बलो गव माता की बारत माता की जैश्री राम राजनिती में कोई किसी पार्टी में शामिल हो या ना हो इससे फरक नहीं पड़ता फरक ये पड़ता है कि मोका क्या है और आशिरवाद किसका है मेरे जीवन का ये सुवर्निम पल है कि मैं एक भारत के संत के हातों से इस पार्टी में शामिल हुआ हूँ मैं मनोरलाल जी का हारदिक धन्यवाद करता हूँ इस आशिरवाद के लिए पूरो में हमने एक पार्टी के गठन में काफी सहयोग और समर्थन दिया था जन्यवाद की जानता पार्टी उसका नाम था और मुझे लगता है कि भारत का हरियाना का कोई भी बच्चा इस बात से अवगत होगा लेकिन उनके जो चरित्र और उनके जो चाल थी उससे हम लोगों को भी नुक्सान हुआ और हमारे पेरेंटल पार्टी बातितनता करेंगे और हर पल किसी भी सीनियर कारेकरता की किसी बात को पूर्ण रूप से मानकर अनुशाशन में रहके हर काम पार्टी का करेंगे और भाई अशोग तमर जी को सो परतिशत डिफरेंट तरीके से चुनाव लड़के रात दिन एक करके और हम अशोग जी फैसला कर चुक चाहिए हमारी पते बात की हो हम आज रात से ही सारे हर जगे अपना-पना काम शुरू करेंगे यह बात हम हाथ खोड़के तुम वश्वास दिलाओ के आज रात से ही आप काम शुरू कर दो गए पता लगना चाहिए कि परिवार में जुडने के बाद एक से ग्यार होते हैं अब समय का बाव है मैं मुनोलाल जी को रिक्वेस्ट करूंगा कि वह आपको सम्मोजित करें और आए हुए अतिती मेरे बड़े भाई सिरसा जी भाबी हमारी दुगल में मेरी चोटी बहन नताशा अशोक तमर जी गोविंद कांडा जी अमीचन सियाग जी हमारे चोपड़ बहुत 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 बहु सब्सक्राइब करें खड़े होकर बहुत बहुत धन्यवाद भारत मता के तो यह तो आपका अनर नहीं आ रहा सुनने में या बोलने में मुझे समय में नहीं पता लग रहा दिल्ली और चंडीगर्था कैसे पता लगेगा भारत मता के भारत मता के पुलिस सुन्या आज इस स्थान रोडी में भारतियंता पायटी के चुनावी सभा में मंच पर उपस्थेद हमारी यहां की सांसद सब तो इनको बहन बहन करके पुकार रहे हैं लेकिन मैं इनको अपनी भांजी कहके पुकारता हूँ और बड़ा अजीब सा एक विश्या आपको लगेगा कि हमारी भांजीया सांसद रही हैं एक त्याग भूरती हैं उन्होंने त्याग करके और जिनको अपने स्थान पर चुनावी लड़ने के लिए आमंत्रित किया है या उनका स्वागत किया है वो है मेरे भांजे चिरिया अब यह हमारे भांजे हैं वो हमारी भांजी है आप कहेंगे यह क्या तमाशा है तमाशा नहीं है वास्त्युक्ता के नजदीक है हमारे चाहे सुनिता दुगल की माता जी हो और चाहे अशोक तमर जी के माता जी हो दोनों मेरी गाउं से हैं रोतक जिले में इसलिए मैं इनके इसकाम के लिए क्योंकि पिछले कुछ दिनों से लगातार ये विशे चल रहा है कि संजेब हाटिया ने करनाल में त्याक करके मनोहरलाल को और अपनी जगाँ पर संसत का चुनाव संसत का चुनाव लड़ने के लिए और बुला लिया है उन्होंने अपनी सीट त्याक दे दिये और वहीं पर कभी-कभी मेरे बारे में भी कुछ बात उल्टी सी दी आती हैं कि इन्होंने भी त्याग करके अपनी मुख्यमंत्री की कुर्सी और भाई नायव सेंग सहनी को दे दी है उसी कड़ीम में कह सकता हूं कि हमारी बहन त्याग मुर्ती सुनिता दुगल जेनी भी अपनी सांसत की जो सीट है वो भाई अशोक तवर जी को दे करके और त्याग का एक परिचे दिया है ऐसे एक बहुत ही एक सुन्दर वातावण में हो रही आज की सभा पायों बेनों समय कम मेरे पास बोलूंगा बहुत कम क्योंकि सारी बाते आ गई हैं अमरे यहां की जिलाद्यक्षब निताशा सिहाग इसी प्रकार से यहां के अपने नेता चाह बलकौ ब्ल्दी करेंगे कि प्रकार से अमरे भाई सरदारंगे जो नाम सिरसा है रहते दिल्ली में हैं दिल्ली की जनता की सेवा करते हैं लेकिन भार्तिज Zachary की अखिल भारतिवत nådicarji है रास्त्य सचिव हैं जो हमारे national level के भाजपा के हमारे इस सेक्टरी है इसी प्रकार दिल्ली की गुर्द्वारा प्रबंदय कमेटी है मैनेजने कमेटी ऊसके भी आप पूरू में अध्यक्ष रहे हैं इस प्रकार आपने समाज की सिवा लगाता वर्षों से कर रहा हैं बहुत हमारा पुराणा परीचह जब आफ पार्षत थे शाद माधीपुर से आफ पार्षत फयी दिल्ली में तब से हमारा आफ का जो समंदाज से टीस साल पहले का बहुत ही बहुत एक रंतिकारी हो नहार हो जोशीले हमारे नेता और फिर यहां हमरे अधिते चोटाला परिवार के अंदर ही क्योंकि इस इलाके को माना जाता है कि चोटाला परिवार के बिरा शायद कोई राजिनिरिक पार्टी कही ना कहीं आगे बढ़ने में शायद पीछे रहती गया पहले जिलाद देख्षते अभी मार्केटिंग बोर्ड के आप प्रदेश के चेर्मन हैं इसी प्रकार यहीं से परिवार से चाहर अंजीत चोटाला जी हैं वो भी लोकसभा का चुनाव अपना जो हिसार से लड़ रहे हैं यह चीजें भी बहुत इस इलाके में मायने रखती हैं तो इसनाते से हमारे बहुत ही वरेष्ट और पुराने कारक्रता हैं जगदीश चोपडा जी और जिनका पिछले साल ही अपनी पार्टी के साथ जुड़ा हुआ और आज पूरे जोश करोश के साथ हमारे भाई गोविन काड़ा जी जिन्होंने पिछली बार पने बाती जिन्ता पाइटी के सुर्चनाव लड़े पूर में विधायक श्री रामचेदर कंबोज जी और डव वाली के बहुत थी करमठ कारक्रताब जो एकदम नीव से जुड़े हैं बहुत पुराना हमारा ये कारकरता है वर्शो पुराना देव कुमार जी शर्मा जो भी च मक्षन सिंगला जी और जिनका नाम मैं अब लेड़े जा रहा हूं जो इससे पूर्व जिन्नोंने आज जेजेपी को छोड़के जन्नाएक जनता पार्टी को छोड़कर के भारतिय जनता पार्टी के सबस्ता प्राप की है ऐसे श्री मीनू बेनवाल जी जो इस पार्टी के भी सयोग था लेकिन पार्टी से उपर उठकर के जो भारतिय जनता पार्टी का इनका समंद बहुत पुराना पहले भी रहा है बहुत सयोग अपना ये करते रहे लेकिन के मन किये वहता थी कि मैं जहां शामिल हुआ वहां किसी प्रकार का यानि ऐसा नयाय देखने को मिलता नहीं था वो बातें अलग हैं राजनितिक मजबूरी के नाते से हम लोगों ने एक दूसरे का सयोग किया और वो सरगार में शामिल हुए लेकिन एक अच्छा व्यक्ति कई अच्छे वातर में जाके टिक सकता है इनको वहां किसी प्रकार के यानि वहां से जो मन की पीड़ा दिलाता हूँ कि जो भी आज शामिल हुए हैं इन सबका मान संबान कहीं भी कम नहीं रहने दिया जायागा जैसे भातिजनता पार्टी के पुराने कारकरता का संबान होता है मित्रो वैसा ही संबान आप सबका होगा इसमें कहीं कोई कठाई नहीं आएगी मित्रो मेरे से पह चीब बनापरची नोक्रियों की बात हो, चाये ओनलाइन कर समाज को एक समान देखना बिना किसी जाती भेद भाव के और हम लोग ने सब का जो सर्यों किया, सब का का विकात सिसनाती से किया, किशानों की साहता, किशानों को सम्मान, अभी मुझे आदिते चोटाला जी बता रहे थे कि अकेले सिरसाजले में कंपनसेशन के नाम से पिछले वर्षों में धाई हजार क्रोड रुपया आया है धाई हजार क्रोड रुपया एक वो कांग्रिस थी पूरे दस साल जब उन्होंने शाशन किया पूरे हर्याना में उन्होंने सिर्फ ग्यारा सो क्रोड रुपया और ये एक प्रकार से मौावजा दिया था जो सायता दी थी जो फसल खराबबा जो हमारे आने के बाद पूरे हर्याना में तेरा ह authरा क्रोड रुपया दे चुके हैं जिस मेंसे केवल सिरसाजले में भाई हजार क्लोड रुपय किसानों को दिया है बहुत किसानों की साहता की है चाहे वो 14 फसलों हमने जो MSP पर खरीदनी शुरू की है मंडियों का सुधारी करण किया है हमने मेरा पानी मेरी विरासत यह योजना बनाई मेरी फसल मेरा देवरा यह हमने किसानों को साहता दी हमने यानि केंदर सरकार की और से 6000 प्रती किसान साल भरका उनको दिया जाता उनके जोटे मोटे खर्चों के लिए तो बहुत से सब काम किये हैं गरीब आदमियों को अंतियोदे के नाते से हर घर में जो जुरूरत होती है वो मेरा यानि परिवार पैचान पत्र के माद्यम से घर बैठे उनको सब दिया है मित्रो देश में जो कुछ प्रधानमंत्र जी ने किया है इस देश को दुनिया में बड़ा स्थान प्राप्त कराना यह प्रधानमंत्र जी मोदी ज का ना माता था लेकर आज वही भारत का नाम ऊपर के पांच देशों में पांच सबसे बड़ी आर्थिक ताक्ते उसके इंदर भारत का नाम मिलता है तो भायों बैनों देश का नाम दुनिया में उचा पुचाने माला हमारे प्रधार्मति नेंदर मोदी जो को स्थान जाता है हमारी बहुत सी मानेताएं अंतरास्टि इस्तर के उपर और उन्होंने स्थान दिलाया है चाहे योग का स्थान हो आज सारे देश में दुनिया में योग का दिवस मनाया जाता है कि उनको ये नेंदर मोदी जी के कारण से हुआ आज हमारे चाहे सिक परंपरा के गुरुगर कर्सी देखती है कि भारत का जो शाषण है वो शांती ववस्ता को कावम करने वाला शाषण है इसमें बहुत कुछ कहा जा सकता है लेकिन मित्रो एक तरफ तो भायतिजनता पारटी की संस्कृती है, इस संस्कृती को हम सब जानते हैं, कैसे वीचार भायतिजनता पारटी के हैं, और दूसरी तरफ, कॉंगरिस की थरकार, यानि जहां कलपना यह है कि एक परिवार के नाते उससे बाहर निकलना नहीं है यानि हमको तो अपना पुराना अनुभाव पत्यास हम जानते हैं लेकिन कॉंगरस का इत्यास हम शायद इतना नहीं जानते जितने हमारे अशोक तवर जी इनको इसकी जानकरी हो सकती है तो अशोक तवर जी से जम बैठते हैं कहते हैं क्या हालत हुआ अपने प्रदेश की अध्यक्ष का सिर्फ होड़ देते हैं इससे बड़ी अनुशाश नहिंता कोई Congress में हो सकती है जब अशोक तवर जी को उन्हों मारी थी मैं स्वेम हस्ताल में गया था हाल चाल पूछने में ला उन्हें बड़ी हरानी होई कि अपने प्रदेश के अद्रक्ष का सिर्फ आठ दिया कारकरताओं कोई अनुशाशा नहीं है यानि कांगरस में एक जैसे परिवार क्वाद की सरकार चलती है बापू बेटे की सरकार हम कहते हैं अभी पिछले दने दिनों में आपने सुना होगा कहते हुए कि कांगरसे नेता अब बुपेंदर होड़ा कहते हैं कि हम पिछली बार बापू और दोनों हार गए दोनों हार गए इसका मतलब हुआ कि बापू के बेटा नहीं जीत सकता बेटे के ना बापू नहीं जीत सकता फिर पार्टी कहां गई वैसे तो दो नहीं दसकी दस सारे थे और आज भी आज उनकी जो जूतम बजार चल रही है पिछले पंद्रा दिन से रोजाना रोजाना यारा आज उनकी सीटें घोशे तो आज टिक्टे बटी आज बटी आज बटी अरे बाटनी की जुरूत भी नहीं है आपको अपने घर बैठो कोई जुरूत नहीं आप फिल्ड में आने की फिल्ड का तो भारतिजंता पायटी के प्रतियाश उने एक वा कर ढूंडारे में जाएं गुरू लंगर में जाएं अंदर जाता है तो पूरी खत्म है अब जब पूरी खत्म हो जाती हैं लोटता है बाहर आके देखता है तो उसकी चपल गायव अंदर पूरी खतम बाद चपल गायव फिंगा सा देख करके लोटता है कुछ नहीं बचना है तो मित्रों आज कॉंग्रिस का एक प्रकार से उनकी निर्णे लेने की ताकत खतम हो गई है एक महिने से वह लोग सोच रहे कि अब मिलक के भातिजिता पार्टी को हराने का मनसूबा इनका कैसा होता है जैसे जुगनु देखा ना जुगनु जुगनु क्या होता है रात को टिम्तिमाता है तो एक ऐसा ही एक गोलाइन मैंने पड़ी थी कि मजलिस में सारे जुगनु मिलके बैठ गए सारे जुगनु मिल बै जुगनू सहरसूरज का रास्ता बदले इस प्रकार की मान सेकता इनके मनों में है ये इंडि घटबंदन को इधर से आया खुदर से आया घटबंदन नाम से करते हैं लेकिन एक दूसरे को बरदास करने के लिए तैयार नहीं है पुरे देश में कहीं इनके घटबंदन का कोई अस्तित्व बचा नहीं है कहीं कुछ नहीं है तो इसलिए मित्रो मैं अपनी बात को ये कह करके अप स्वाथ करूँगा क्योंकि मिरे पास परची आ गई है कहली का उट का टाइम हो गया अगर अब इस शमय से नहीं चले तो फिर बाई रोड हमको इसार जाना पड़ेगा प्रकार चायकरा मित्रो आपको भी मेरा निवेदन के एक एक राश्धर्म होता है उस राश्धर्म का ख्याल करते हुए आपको जाद देश का भला लगे उदर आगे बढ़ जाना आपको किसी प्रकार की ऐसी बात नहीं है कि क्यों आपने भातिजनता पाइटी के बारे में लिखना है या किसी और पाइटी के बारे में नहीं लिखना है आप मित्रो जो ठीक बात उसको लिखेंगे तो लोग तंत्र की जीत होगी आने वाले 25 सारिक को वोट जगार ज़हाँ डालाएं यह लोग besar की जीत है और उन बोटों में से जग्यादा चैंदा भातिजनता पा मोदी की जीत है और सहीयों कि से शायद पिछली बार कोंगरिस की टिकट पर यहां चुनाव लड़े थे अ कर सकते हैं झाल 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 आपको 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